हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन कमेंट सेक्शन में सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट थी, उसी से रिलेटेड अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, येस बैंक से रिलेटेड। बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया, सर येस बैंक में अभी आगे क्या होगा, उसी से रिलेटेड क्या हम लोग अटक गए। तो सारी चीज़ें जो हमेशा की तरह रहती है, स्टॉक जब भागता है तब एंजॉयमेंट रहती है, स्टॉक कभी तो नीचे आएगा तो उसके बाद वो क्वेश्चन मार्क शुरू हो जाते हैं। तो उसी के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन बताने की कोशिश इसी वीडियो में होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख लेना। उसी के साथ साथ दोस्तों देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्रीज से रिलेटेड आप कह सकते हो कि जब तक ये रिलायंस इंडस्ट्री को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान होगा, इस शेयर को फायदा होगा, तो ज़रूर इस वीडियो को देख लेना। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए। एंड कल ही आप लोगों ने देखा होगा हमारा जो दूसरा चैनल है 200 के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। सो इसी खुशी में हम लोग कह सकते हैं कि सैटरडे भी है कल, तो एक ज़बरदस्त पावरफुल वीडियो जो कि येस बैंक के जो शेयर होल्डर है उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद होने वाला है। जो कि आप देख सकते हैं, जब आप शेयर खरीदते हो तब वो गिरता है, जब बेच देते हो तो बढ़ता है। तो इसका प्रॉपर सोल्यूशन क्या है, बिल्कुल प्रैक्टिकल सोल्यूशन बताने वाला हूँ, जो कि कल ये वीडियो आप लोगों के लिए यहाँ पे दूसरे चैनल के ऊपर Stock Market Classes इस चैनल पे प्रेजेंट हो जाएगा। सो इसका लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले येस बैंक से रिलेटेड। सो येस बैंक से पहले हम लोग एक बार निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी आज के दिन बिल्कुल फ्लैट रहा है, हालांकि फ्लैट भी नहीं बोल सकते, माइनस में ही चल रहा था। आखिरी के कुछ पलों में हम लोग को एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो वी शेप रिकवरी भी आज के दिन हम लोग इसको ऐसे बोल सकते हैं, बहुत ही अच्छा खासा जंप देखने को यहाँ पे मिला है। सो दोस्तों, इतना कह सकते हैं कि कल के दिन की एक्सपायरी भी हम लोगों ने यहाँ पे देख ली। उसके बाद निफ्टी विफ्टी आज के दिन भी सुस्त यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली बाजार की रफ्तार यहाँ पे थोड़ी सी थम सी गई है हम लोग बोल सकते हैं। और ऑब्वियसली इतना भागा है तो कभी तो रुकेगा, ये तो सभी लोगों को पता है। ऐसा थोड़ी है तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह बीस ऐसे ही थोड़ी चलेगा, राइट, रुकेगा। तो उसी टाइप की ये जो थोड़ी सी थकान हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है कि बाजार स्लो होते हुए देखने को मिल रहा है। बात करेंगे यहाँ पे येस बैंक की, तो इतने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के बाद मतलब लगभग बारह रुपये, उसके बाद चौदह रुपये, देन पॉजिटिव न्यूज़ के ऊपर न्यूज़, न्यूज़ के ऊपर न्यूज़, सारे पॉजिटिविटी वाली न्यूज़ हम लोग को देखने को मिले। एंड ये स्टॉक लगभग बीस रुपये के आसपास जाते हुए देखने को मिला था, इनफैक्ट उसको भी क्रॉस किया था। सो आज के दिन अगर हम लोग बात करें तो लगभग पाँच परसेंट की गिरावट हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। सो इसी के साथ साथ हमेशा की तरह जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी वीडियो में बताया था कि अभी येस बैंक भाग रहा है, जब ये नीचे आएगा तो सवाल उठना शुरू हो जाएंगे, तो यही चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश करने वाला हूँ। सो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं येस बैंक का मार्केट कैप कितना हो गया, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है येस बैंक का मार्केट कैप यहाँ पे जो रहना चाहिए लगभग 276 बिलियन के आसपास, या फिर 280 बिलियन भी हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है।
लार्ज कैप के लिए। सो फिलहाल तो अभी भी येस बैंक 486 बिलियन मार्केट कैप को मेंटेन कर रहा है, क्योंकि ये जो रैली हम लोग को देखने को मिली थी वो उसी न्यूज़ के चलते देखने को मिली थी कि येस बैंक अभी मिड कैप से लार्ज कैप में शिफ्ट यहाँ पे हो सकता है। एम्फी जो है म्यूचुअल फंड से रिलेटेड जो एसोसिएशन, वो इसको यहाँ पे लार्ज कैप घोषित कर सकती है एंड ये जो सारी प्रक्रिया है वो पाँच तारीख जनवरी के हम लोग को देखने को मिलने वाली है। सो दोस्तों उसके पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं येस बैंक का परफॉर्मेंस कैसे चल रहा है। मतलब गिरावट तो आज हम लोग को ज़रूर यहाँ पे देखने को मिली है, तो मैं आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे लेके जाना चाहूँगा डिलीवरी रिपोर्ट्स के ऊपर इलेवेंथ दिसंबर। एंड अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आप देख सकते हैं आज भी लगभग 40 टू 41 परसेंट तक डिलीवरीज हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। सो क्वांटिटी ट्रेड कितने हो चुके हैं, लगभग 44 करोड़ हो चुके हैं, ऑब्वियसली उससे भी ज़्यादा, बट उसमें से लगभग 18 करोड़ से भी ज़्यादा आज भी यहाँ पे माल उठाया गया है। सो दोस्तों ये जो मैक्सिमम हम लोग को डिलीवरीज देखने को मिल रही है एंड वो भी यहाँ पे गिरते हुए इसमें, सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि जो ये बाइंग होने वाली है वो बहुत ही लंबी अवधि की बाइंग के हिसाब से ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है, इतना तो हम लोग फिलहाल यहाँ पे बोल सकते हैं। एंड इसी डेटा को अगर आपको और कंफर्म करना है तो मैं डिलीवरीज रिपोर्ट आपके सामने यहाँ पे ओपन करना चाहूँगा। आप देख सकते हैं ये पिछले जितने भी दिन मार्केट चल रहा था उसके हिसाब से पिछले दो हफ्ते के मतलब दस ट्रेडिंग सेशन आप लोग मोटा मोटी पकड़ सकते हो, उसके डिलीवरीज रिपोर्ट है। अगर हम लोग तारीख की बात करें यहाँ पे, सो नवंबर से दिसंबर हम लोग ऐसे ऊपर से नीचे आ रहे हैं, तो ये भी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। सो आप लोग देख सकते हैं थर्टी फाइव परसेंट की क्वांटिटीज़ यहाँ पे डिलीवरीज के बेसिस के ऊपर उठाई गई। उसके बाद अगर हम लोग बात करें सेवेंटी वन परसेंट, जहाँ पे सेवेंटी एट करोड़ शेयर्स यहाँ पे खरीदे गए, मतलब डिलीवरी बेसिस के ऊपर। Then forty seven, then forty point nine seven, then fifty one, then forty eight, then fifty one, thirty five, thirty seven, thirty five and आज का दिन ये अपडेट हो जाएगा, बट अभी ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुका हूँ अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी परसेंट। सो ये बार बार इतने बड़े डिलीवरीज हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुकी है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये सारी चीज़ें जो रहेगी वो लॉन्ग टर्म के हिसाब से है। ये मैं इससे पहले भी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के नज़रिए से आओगे तो ये सारी चीज़ें होने ही वाली है। अप डाउन ये चलते रहेंगे बाजार में, आप कितना भी हो सके इसको अवॉइड नहीं कर सकते, ये होगा ही होगा। कभी तो स्टॉक रुकेगा, अभी इतना भाग जाने के बाद कभी तो उसके ऊपर लगाम लग ही जाएगी। तो वही चीज़ अभी फिलहाल हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुकी है। एंड आप क्वांटिटीज़ भी देख सकते हैं डिलीवरीज वाली, बहुत ही भारी पैमाने के ऊपर यहाँ पे हम लोग को क्वांटिटीज़ डिलीवरी बेसिस के ऊपर उठाते हुए देखने को मिल चुकी है। सो ये सारा जो खेल हम लोग को देखने को मिल रहा है वो तो अभी फिलहाल दिसंबर यहाँ पे चल रहा है। इसका एक्चुअल पिक्चर प्ले कब होने वाला है, फिफ्थ जनवरी को। अगर फिफ्थ जनवरी को यहाँ पे एम्फी से यहाँ पे ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो गई कि येस बैंक को अगर हम लोग लार्ज कैप में शिफ्ट कर रहे हैं, सो ज़रूर हम लोगों को और एक गजब की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। मतलब आप सोच सकते हो कि अभी तक कुछ हुआ नहीं है येस बैंक में, सिर्फ ये एम्फी से न्यूज़ आई थी कि ऐसी न्यूज़ मतलब पॉसिबिलिटी वाली बातें सामने आई थी कि शायद से इनको जगह मिल सकती है लार्ज कैप की इसमें। सो सिर्फ न्यूज़ के चलते ये इतना भागा है। सो एक्चुअल में जब जनवरी में हम लोगों को ये चीज़ें होती हुई देखने को मिलेगी, पॉसिबिलिटी की हम लोग बात करें, गारंटी तो कुछ भी नहीं है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि तभी भी हम लोग को एक अच्छी खासी बड़ी रैली की एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी हम लोग यहाँ पे रख सकते हैं एंड इसीलिए यहाँ पे इतने ज़बरदस्त हम लोग को डिलीवरीज भी उठाते हुए देखने को मिल चुके हैं। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं दोस्तों आज के दिन भी even though YES BANK DOWN ज़रूर आप लोगों को देखने को मिला, बट स्टिल 40 टू 41% के आसपास डिलीवरीज यहाँ पे देखने को मिली है। कभी-कभी यहाँ पे डेटा चेंज हो जाता है अपडेट रहने के कारण, तो ज़रूर आप लोग चाहो तो थोड़ी देर के बाद भी यहाँ पे चेक कर लेना। रात भर 7-8 बजे के आसपास सब कुछ नॉर्मल हो जाता है, तब वापस एक बार ज़रूर येस बैंक का डेटा देख लेना, शायद से यहाँ पे चेंजेस भी हो सकते हैं। सो इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, जिन लोगों के पास भी येस बैंक का शेयर है तो वो ऑलरेडी बहुत ही गजब के प्रॉफिट में थे। जिन लोगों ने, कुछ लोगों बोलते हैं ना हमेशा की तरह गलती होती है कि जो शेयर भागते रहते हैं उसको चेस करने की कोशिश करते हैं। सो उनके मैक्सिमम सवाल है कि कुछ लोगों ने 20 रुपए के यहाँ पे इसको खरीदा है, तो आज भी मैं उनको यही कहना चाहूँगा कि Stock Market में हमेशा आप पेशेंस दिखाओगे तो ही पैसा बनेगा, वरना आप लोग हमेशा यहाँ पे टैक्स देखते आओगे गवर्नमेंट को एंड ब्रोकर को ब्रोकरेज देते आओगे। सो जितना आप लोग होल्ड कर सकते हो उतने के लिए ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि येस बैंक अगर आप लोग होल्ड करोगे, एटलीस्ट अभी आप लोगों ने जनवरी तक तो होल्ड करना चाहिए, क्योंकि तभी तो डिसीजन आएगा। एंड देखा जाए तो मैं इससे पहले भी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि अभी जो ये पुराना जो येस बैंक था वो अभी ये नहीं रहा, अभी बहुत ज़्यादा चेंजेस हो चुके हैं एंड वो पॉजिटिव चेंजेस है, राइट। इसका अर्थ ये नहीं कि कल 2 दिन के बाद ये 2000 पहुंच जाएगा, ये बेवकूफ़ी वाली बात है। बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में करते हैं कि 1000 जाएगा, 2000 जाएगा, जहाँ पे आईसीआईसीआई एक्सिस बैंक अभी तक नहीं पहुँच पाए, डायरेक्टली इसको पहुँचा देंगे। सो ये तो सारी मतलब बोलते हैं ना, जैसे मैंने कहा मजाक वाली बातें हैं, राइट। तो यही कहना चाहूँगा दोस्तों, जिन लोगों ने भी इसको इवन दो 20 रुपये पे खरीदा एंड जो बोल रहे सर हम भी हम लोग फंस गए, सो दोस्तों आप लोग फंसे नहीं हो। मैं वापस कहना चाहूँगा आप लोग टाइम नहीं देना चाहते हो, आपको चाहिए 4 दिन के बाद पैसा, ऐसा कभी नहीं होता। मैं इससे पहले भी बहुत बार रिपीट कर चुका हूँ, वर्लपूल जैसा शेयर मैंने 600 रुपये पे बेचा था, ये भी मुझे लगा कि मैं फंस गया करके 750 का 700, 700 के बाद उसी के आसपास 650, 600 के आसपास बेच दिया मैंने। आज वो 2500 के आसपास का शेयर है। सो, कहानी घूम फिर के वही आती है, अगर आप लोग टाइम नहीं देना चाहते हो तो अल्टीमेटली आप लोग लॉस ही करोगे। और ये हर किसी को अभी पता चल चुका है। ये चीज़ मैंने इससे पहले भी बोली थी जब मार्केट क्रैश हुआ था, आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है कि कभी-कभार ऐसी चीज़ें आती रहती है, आप लोगों को होल्ड करना आना चाहिए। अगर आप होल्ड नहीं करोगे तो आपको वॉरेन बफे जी का भी शेयर अगर हाथ में थमा दे तो आप उसको भी लॉस में बेच के निकल जाओगे। सो, कहानी घूम फिर के यही आती है दोस्तों कि येस बैंक में अगर आप लोगों ने यहाँ पे हायर लेवल पे भी शेयर खरीदा है, 20 रुपए के आसपास भी अगर खरीदा है, तो स्टिल आप लोगों को एक ही चीज़ करनी पड़ेगी, लंबी अवधि के लिए होल्ड करना पड़ेगा। मैं इससे पहले भी एक बार बोल चुका हूँ कि येस बैंक में अगर आप लोग एंटर करते हो तो मिनिमम आपका होल्डिंग पीरियड ही डेढ़ दो साल का होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए स्टॉक बहुत छोटा है एंड यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है रिटेल इन्वेस्टर जहाँ इंटरेस्ट दिखाते हैं वहाँ पे ऑपरेटर तो आएंगे ही। ये अप डाउन जो अपर लोअर सर्किट लगते हैं ना, वो रिटेल इन्वेस्टर के पास इतनी ताकत नहीं होती है, वो ऑपरेटर के पास ही ज़्यादा से ज़्यादा होती है। सो, इतना कहना चाहूँगा जो लोग यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा होल्ड कर पाएंगे वो यहाँ पे ज़्यादा जीतने के चांसेस मेंटेन कर सकते हैं। अभी मैं आपको अगर बात बता दूँ तो येस बैंक ये बारह रुपये के आसपास था, हम लोगों ने यहाँ पे भी देखा था कि ऑफर आया था एंड उसके बाद बारह रुपये से वो उन्नीस रुपये तक अभी आया है, उन्नीस या फिर बीस आप वॉट जो बोल सके। सो क्या ये इमीडिएटली आ गया? बहुत समय के बाद आ गया। सो यही होता है, जिन लोगों ने होल्ड किया उनको पैसा मिल गया, जिन लोगों ने नहीं किया उनका चला गया। और ये कहानी हर किसी स्टॉक में है और आप मेरे कौन से भी वीडियो उठा के देख लेना, आपको यही गाना सुनने को मिलेगा कि होल्ड करो, अच्छे स्टॉक अगर कोई रहेंगे होल्ड करो, कोई भी स्टॉक में अगर आप लोग अपॉर्चुनिटी देखने चाहते हो तो होल्ड करो, अगर आप नहीं कर सकते तो आप लोग हमेशा की तरह लॉस लेके यहाँ पे निकल सकते हो। सो फाइनल डिसीजन में यही कहना चाहूँगा, जिन लोगों के पास येस बैंक का शेयर है, जिन्होंने बीस रुपये पे खरीदा होगा, हायर लेवल पे खरीदा होगा, राइट, ओपनिंग ही आज ज़बरदस्त हुई थी, वहाँ से गिरावट देखने को मिली होगी, किसी ने तो ए एम ओ ऑर्डर लगाया होगा। सो लॉस में मत निकलना, इतना मैं आपको कह सकता हूँ। सर कितना टाइम लगेगा, मैं बीस में फंस गया अभी, तो दोस्तों ये ऐसा टाइम किसी को भी पता नहीं होता है, ऐसे कोई फिक्स डिपॉजिट नहीं है कि बीस रुपये का चालीस कब होगा, ये डेट लिखी होती है, किसी को भी नहीं पता। आज उन्नीस पे, आने वाले समय में नौ रुपये पे भी आ सकता है, आने वाले समय में नाइन्टी तक भी जा सकता है। ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि परफॉर्मेंस कैसे है एंड ये बिल्कुल प्रैक्टिकल बातें बोल रहा हूँ, तो इसीलिए आप लोगों को सुनने में थोड़ी सी मतलब बुरी लगती होंगी। मैं बोलने के लिए आपको खुश करने के लिए बोल दूंगा कि अरे जाएगा नौ सौ तक जाएगा तो आप खुश होगे, तो ऐसी कोई बात नहीं है, आपको होल्ड करना आना चाहिए। इतना ही फिलहाल मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ। सो दोस्तों कल सैटरडे है, संडे भी है, मतलब दो दिन छुट्टी रहेगी, तो आप अगर आप चाहो तो येस बैंक के ऊपर मैं डिटेल वीडियो बनाने की और भी कोशिश करूंगा यहाँ पे, तो जरूर कमेंट सेक्शन में सिर्फ येस बोल देना, तो येस बैंक से रिलेटेड एक अच्छा खासा डिटेल वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा कि कैसे यहाँ पे बदलाव यहाँ पे हो चुके हैं एंड लॉन्ग टर्म में हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना चाहिए। सो ज़रूर नीचे येस बोल देना, तो इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो आ जाएगी। सो आज के दिन भी वीडियो क्लोज करते वक्त यही कहना चाहूँगा कि ज़रूर यहाँ पे हम लोग को नीचे जाते हुए वापस देखने को मिला है, पाँच परसेंट की गिरावट है, बट फिर भी डिलीवरी बेसिस भी हम लोग को अच्छा खासा ही देखने को फिलहाल यहाँ पे मिल रहा है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितनी भी बातें थी मैंने क्लियर कट यहाँ पे आप लोगों को समझा दी है, कोई भी कंफ्यूजन आप में नहीं होना चाहिए। सो अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर इसको लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।